दोस्तों, नेटवर्क 18 जिस चैनल में अमन अमीष देवगन नाम के पत्रकार पत्रकारिता के नाम पर क्या कुछ दिखाते हैं, वो देश का बच्चा बच्चा जानता है कि उस चैनल पर खबर के नाम पर क्या दिखाया जाता है। जिस चैनल के एंकर विपक्ष पर ऐसे टूट पड़ते हैं जैसे उनके चैनल के किसी कर्मचारी का अपमान किसी ने कर दिया हो। लेकिन अफसोस की बात कि ये अपने कर्मचारी के बचाव कभी नहीं करते, बल्कि अपने प्रिय पार्टी का बचाव में प्रवक्ता के बोलने से पहले खुद ही बोलने लग जाते हैं, खुद ही काउंटर करने लग जाते हैं, खुद ही सवाल पूछकर गिड़गिड़ाने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं, उछलने लगते हैं अपने प्रिय पार्टी को बचाने के लिए। अब उसी नेटवर्क 18 के मंच पर BJP के मंत्री ने अमीष देवगन को जो जलील किया है, जो खरी खोटी सुनाई है, वो आपको आगे दिखाऊंगी दोस्तों कि कैसे अमीष देवगन की जो बोली है वो पूरी तरीके से बंद हो गई। अमीष देवगन यहाँ पर BJP के मंत्री के जरिए जो खरी खोटी सुनाई जा रही थी, ये तक नहीं बोल पाए कि थोड़ी तो मर्यादा रखिए, ये तक उनसे नहीं कहा गया कि आप बोल क्या रहे हैं। दोस्तों, नेटवर्क 18 ये दो महान एंकर क्या कुछ नहीं करते हैं सरकार की चरण वंदना करने में, कैसे कैसे सपोर्ट नहीं करते हैं, दिल जिगर सब कुछ न्यौछावर करके ये पूरी तरीके से समर्पित रहते हैं। और शाबाशी के नाम पर भरे मंच पर यह कहना कि आप भाजपा के नेताओं को अपने चैनल पर जगह नहीं देते हैं। दोस्तों, कांग्रेस के लोगों को ज्यादा दिखाते हैं इस तरीके से भाजपा के मंत्री साहब ये बात अमीष देवगन के मुंह पर कहते हुए नजर आते हैं। दरअसल दोस्तों, इन दिनों नेटवर्क 18 पर न्यूज 18 राइजिंग इंडिया नाम के एक प्रोग्राम का जो प्रसारण है वो किया जा रहा है, जिसमें जिसके होस्ट महान ईमानदार कर्मठ जुझारू एंकर अमीष देवगन भाजपा के केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल से बातचीत करते हुए नजर आते हैं। इस मंच पर पीयूष गोयल और अमीष देवगन दोनों की मौजूदगी होती है। राजनीति की बातें अमीष देवगन की तरफ से की जाती है। तभी पीयूष गोयल इस मंच पर अमीष की ईमानदारी पर सवाल उठाते हुए जो धोते हैं जो धोते हैं और धोते धोते वो लाइव टेलीविजन से सीधे ट्विटर पर पहुंच जाते हैं। ट्विटर पर ट्वीट करते हुए भी लिखते हैं कि आपके टेलीविजन चैनल को जब भी मैं देखता हूं, मुझसे तो ज्यादा खड़गे जी और राहुल गांधी ही दिखते हैं, हमारे नेताओं से ज्यादा आ, आप जो है कांग्रेस के नेताओं को दिखाते हैं। मुझे लगता है आपके ऊपर भी काफी दबाव आ रहा है कि हमें भी बैलेंस करके दिखाओ। इसका जवाब देते हुए रोहिणी सिंह ने भी लिखा दोस्तों किस तरीके से अमीष देवगन की जो बेइज्जती हुई, नेटवर्क 18 की जो बेइज्जती हुई, इस खबर को रिट्वीट करते हुए, पीयूष गोयल की खबर को रिट्वीट करते हुए रोहिणी सिंह लिखती है कि ये सार्वजनिक अपमान तब सहना पड़ रहा है जब इस इवेंट में विपक्ष के एक भी नेता को नहीं बुलाया गया है दोस्तों इस चैनल से।
दिन भर चापलूसी के बाद भी अंत में गाली खाना ही इनकी किस्मत है, और वो भी पीयूष पीरामल गोयल से। गजब। तो इस तरीके से रोहिणी सिंह ने जवाब दिया है। अब आप दोस्तों सोचिए कि जो दिन रात क्या खबर चलाता है, या तो हिंदू मुसलमान होता है या फिर भाजपा के लिए ये लोग पूरी तरीके से काउंटर करते हुए नजर आते हैं। किस तरीके से विपक्ष को ये टारगेट करते हैं। और खुद इनके ट्वीट्स को अगर आप जाकर खंगालेंगे तो जो इनके चाहने वाले हैं, जो इनको सपोर्ट करते हैं अमीष,अमन को, तो लिखते हैं कि आपने क्या जबरदस्त जवाब दिया कांग्रेस को। भाजपा प्रवक्ता जवाब नहीं बल्कि अमन और अमीष जवाब देते हैं, ऐसे इनकी वाहवाही होती है इनके ट्विटर पर। लेकिन अफसोस की बात दोस्तों, इतना कुछ करने के बावजूद भी पीयूष गोयल इनके ही मंच पर इनको ही जबरदस्त तरीके से जलील करते हुए दिखाई देते हैं। दोस्तों, इस पूरे मामले को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।